हेलो बच्चों, आज की सेशन में हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 4.6 चैप्टर का नाम है सारणिक, जिसको इंग्लिश में कहते हैं determinants, या ट्वेल्थ क्लास वालों के लिए मैथ्स है। तो सबसे पहले हम 4.6 के बेसिक को समझेंगे कि आपको देखिए 4.6 में आपको संगत और असंगत बताना है कि यह समीकरण संगत है कि असंगत है, तो आप कैसे बताएंगे। जैसे मान लीजिए आपको कोई एक सारणिक दिया हो ए is equal to, यदि उस सारणिक का मान determinant A does not equal to क्या आता है, जीरो। अगर मान लो कि determinant A not equal to क्या आता है, जीरो, अगर डिटर्मिनेंट ए का value not equal to zero आता है तो समीकरण हमारा क्या होगा, संगत होगा। क्या होगा, संगत होगा। ये हमारा फर्स्ट है। सेकंड में क्या है कि अगर determinant A is equal to क्या आ जाए, जीरो आ जाए, तो समीकरण हमारा कैसा होगा, असंगत होगा। कैसा होगा, असंगत होगा। अब कैसे बताएंगे कि determinant A not equal to zero है और determinant A is equal to zero है, तो यह बताने के लिए आपको वहाँ पे समीकरण दिया जाएगा, आप उसको निकाल के देखिएगा। अगर determinant A is equal to zero आता है तो आप आसानी से कह दीजिएगा कि यह समीकरण कैसा है, असंगत है। अगर डिटर्मिनेंट ए का value not equal to zero के आता है तो समीकरण का निकाय क्या होगा, संगत होगा। तो संगत हो गए और असंगत, दो टॉपिक आपका हो गया। जैसे मान लो आपको कोई दो समीकरण दिया है एक्स और वाई के रूप में, माना कि हमारा पहला समीकरण क्या है, एक्स और वाई के रूप में क्या है, five x plus four y is equal to आपको थ्री दिया गया है, और इसी में आपको three x minus four y is equal to क्या है, फाइव है। और आपसे यहाँ पे पूछ ले कि बताइए क्या यह समीकरण संगत है अथवा असंगत है, क्योंकि आपको 4.6 में यही निकालना है। आप बताइए कि यह संगत है या असंगत है। तो देखिए यहाँ पे जो इसका निकाय के रूप में एक समीकरण लिखते हैं वह होता है capital A capital X is equal to B. अब यहाँ पे देखिए कैपिटल ए क्या है, कैपिटल एक्स क्या है, कैपिटल बी, आपको यही इस टॉपिक को यहाँ पे समझना है। तो कैपिटल is equal to क्या हो जाएगा बताइए। देखिए कैपिटल ए क्या होगा कि आर वन में हम क्या लिखेंगे, समीकरण एक का एक्स का, एक्स का गुणांक क्या है, फाइव है, इसको लिख दीजिए। फिर वाई का गुणांक क्या है, फोर है, इसको लिख दीजिए आर वन वाले में। अब are to में क्या लिखेंगे कि समीकरण जो दो में है एक्स का गुणांक क्या है, थ्री है, इसको थ्री लिखिए। वाई का गुणांक क्या है, माइनस का फोर है, तो यहाँ पे लिखिए माइनस का फोर। तो आपका capital A is equal to क्या हो जाएगा, five four three minus four. और यहाँ पे कैपिटल एक्स क्या होगा बताइए।
कैपिटल एक्स हो जाएगा स्मॉल एक्स स्मॉल वाई। अगर यहाँ पे समीकरण में एक और स्टेप होता, जेड भी होता, तो यहाँ पे एक्स वाई और जेड हो जाता है और यहाँ पे ये तीन पंक्ति तीन स्तंभ हो जाते। तो अब देखिए यहाँ पे कैपिटल बी क्या होगा, कैपिटल बी जिसमें एक्स और वाई का गुणांक ना हो, तो यहाँ पे क्या है, थ्री है और फाइव है, तो इसको आप लिख दीजिए थ्री और फाइव। तो x is equal to B आपका यह क्या है, एक समीकरण है, आपको इसी के रूप में व्यक्त करना है। आपको यदि यहाँ पे five x plus four y plus four z होता तो यहाँ पे आप लिखते फाइव फोर फोर, नीचे भी वही समीकरण होता एक्स वाई जेड के रूप में, तो यहाँ भी हो जाता है एक्स वाई जेड और यहाँ पे एक संख्या और बढ़ जाती। तो चूंकि यह है एक्स और वाई के रूप में है तो ए इक्वल टू क्या निकल गया, five four three minus four निकल गया। चलिए इसका हम डिटर्मिनेंट ए निकालते हैं, देखते हैं कि जीरो के इक्वल आता है कि नहीं आता है। अगर डिटर्मिनेंट ए करेंगे तो यहाँ भी हमें डिटर्मिनेंट का क्या लगाना पड़ेगा, सिंबल लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, फोर हो जाएगा, थ्री हो जाएगा और माइनस का फोर हो जाएगा, और डिटर्मिनेंट यहाँ पे चिन्ह लगा दीजिए। अब देखिए टू क्रॉस टू क्रम में है तो टू क्रॉस टू क्रम का डिटर्मिनेंट आप जानते हैं विस्तार करना कैसे होता है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे फाइव का माइनस फोर के साथ क्या हो जाएगा बताइए, माइनस का हो जाएगा ट्वेंटी। अब चूंकि सूत्र में होता है माइनस तो यहाँ पे लिखेंगे माइनस। अब थ्री का फोर के साथ करेंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री फोर जाए ट्वेल्व हो जाएगा। अब देखिए माइनस ट्वेंटी में माइनस ट्वेल्व को ऐड करेंगे तो माइनस का थर्टी टू आ जाएगा। अब आप बताइए क्या माइनस का थर्टी टू जीरो के इक्वल है, अर्थात नहीं है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे कि determinant A not equal to zero, अतः समीकरण का निकाय क्या है, संगत है। क्या है, संगत है। तो आपको यही बताना है कि अगर डिटर्मिनेंट ए का value not equal to zero के आता है तो समीकरण के निकाय संगत होगा। अगर जीरो के इक्वल आता है डिटर्मिनेंट ए का वैल्यू तो क्या हो जाएगा, असंगत हो जाएगा। तो चलिए इसी पे हम एक्सरसाइज 4.6 के क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं और एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और आसानी से देखेंगे कौन सा संगत है और कौन सा असंगत है। तो एक्सरसाइज 4.6 के क्वेश्चन को आप देखिए। तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है समीकरण के रूप में, आपको क्या करना है कि निम्नलिखित प्रश्नों एक से छह तक की दी गई समीकरण निकायों का संगत अथवा असंगत के रूप में वर्गीकरण कीजिए। आपको यहाँ पे प्रश्न संख्या एक में दिया गया है। प्रश्न एक में आपको समीकरण क्या दिया गया है बताइए। आपको यहाँ पे प्रश्न संख्या एक में समीकरण दिया गया है x plus two y, x plus two y is equal to two दिया गया है। और दूसरा समीकरण क्या है बताइए, two x plus three y Is equal to क्या है, थ्री है। तो मैंने आपसे बताया कि अगर समीकरण में x और y बस दो ही क्या है, चर हैं, तो capital A x is equal to B वाला यहाँ पे लगा दीजिए फार्मूला। वैसे तो आपको केवल कैपिटल ए ही चाहिए क्योंकि आपको यहाँ पे बताना है कि संगत है कि असंगत है, आपको डिटर्मिनेंट ए का वैल्यू यहाँ पे निकालना होगा। तो बताइए ए इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, ए इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, जैसे मैंने अभी ऊपर निकाल के आपको दिखाया उसे आप बताइए कि यहाँ पे एक्स का गुणांक कुछ नहीं अर्थात तो वन है तो वन लिखिए, वाई का गुणांक क्या है, टू है, टू को लिखिए। आर वन कंप्लीट हो गया। अब समीकरण दो में देखिए एक्स का गुणांक क्या है, टू है, टू को लिख दीजिए, और वाई का गुणांक क्या है, थ्री है, थ्री को लिख दीजिए। अब आपको क्या चाहिए, डिटर्मिनेंट ए चाहिए ना कि ए चाहिए, तो आप यहाँ पे लिखिए डिटर्मिनेंट ए, और यहाँ भी डिटर्मिनेंट ए का क्या लग जाएगा, सिंबल लग जाएगा, वन टू टू थ्री। अब देखिए कि डिटर्मिनेंट में one two two minus two, यहाँ पे प्लस का थ्री है, अब इसका विस्तार करेंगे तो वन का थ्री के साथ मल्टीप्लाई हुआ क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, और बीच में होता है माइनस। अब टू का टू के साथ मल्टीप्लाई हुआ क्या आ जाएगा, फोर हो जाएगा। तो यहाँ पे थ्री माइनस का फोर, तो थ्री माइनस का फोर किसके इक्वल आता है, माइनस का वन आता है। तो चूंकि determinant A not equal to zero आता है तो अतः समीकरण का निकाय क्या हो जाएगा, संगत हो जाएगा। यहाँ पर भी determinant A not equal to क्या है, जीरो है, अतः समीकरण का निकाय क्या हो जाएगा, संगत हो जाएगा। तो आपके एक्सरसाइज 4.5 में प्रश्न संख्या एक क्या है, संगत है। अब इसी प्रकार से हम क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन नंबर टू में समीकरण दिया गया है, उसको नोट करिए। समीकरण क्या है, two x minus y, two x minus y is equal to five, two x minus y is equal to क्या है, फाइव है, और दूसरा क्या है, x plus four is equal to four. तो सबसे पहले आप क्या यहाँ पे निकालेंगे, ए निकालेंगे। ए या बी यहाँ पे क्या हो जाएगा बताइए कि समीकरण एक में देखिए x का गुणांक यहाँ पे क्या है, टू है, टू को यहाँ पे लिख दीजिए, और y का गुणांक क्या है, माइनस का वन है, माइनस का वन यहाँ पे लिखिए, आर वन कंप्लीट हो गया। अब are to में आइए, x का गुणांक क्या है, वन है, वन को लिखिए। यहाँ पे क्या था, यहाँ पे y है ना कि फोर है, इसको y लिखिए। x plus y equal to यहाँ पे क्या है, फोर है, तो y का गुणांक कुछ नहीं अर्थात वन है, तो वन को लिख दीजिए। अब आपको डिटर्मिनेंट ए निकालना है, तो यहाँ पे लिखिए determinant A is equal to determinant two one minus one one.
अब देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, टू का वन के साथ करेंगे तो टू आ जाएगा। यहाँ पे लगाएंगे माइनस फार्मूला के अनुसार, क्योंकि एक माइनस और है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, वन वन जा वन। अब टू में वन ऐड करेंगे क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। टू में वन ऐड करेंगे क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। तो यहाँ पर भी determinant A not equal to क्या है, जीरो है। अतः समीकरण का निकाय क्या हो जाएगा बच्चों, संगत हो जाएगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, क्या वह संगत आता है कि असंगत आता है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री के समीकरण को आप नोट करिए, क्या है, x plus three y, x plus three y is equal to क्या है, फाइव है। और दूसरा समीकरण क्या है, two x plus six y is equal to eight. तो आप यहाँ पे सबसे पहले निकाल लीजिए कि आव्यूह ए समीकरण एक व दो से निकल जाएगा। एक्स का गुणांक क्या है, वन है, वाई का गुणांक क्या है, थ्री है, एक्स का गुणांक टू है, वाई का गुणांक क्या है, सिक्स है। अब देखिए डिटर्मिनेंट ए निकालिए, तो determinant A is equal to क्या हो जाएगा, determinant one two three six. Cross multiply करिए, वन का सिक्स के साथ क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। फिर लगाइए माइनस टू का थ्री के साथ क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कि प्लस का सिक्स है, माइनस का सिक्स है, कट करके आ जाएगा जीरो आ जाएगा। अब यहाँ पे आपका determinant A is equal to क्या आ गया बच्चों, जीरो आ गया। अगर determinant A is equal to zero आता है तो समीकरण का निकाय क्या हो जाएगा, असंगत हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखिए असंगत। बस आपको केवल संगत और संगत ही बताना है, तो आपने यहाँ पे बता दिया। तो अब देखिए question number four, question number four देखिए, उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर सिक्स आप स्वयं सॉल्व कीजिएगा। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर से आपको यक्स वाई जेड के रूप में दे दिया गया है, तो इसको हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे, क्योंकि अभी मैंने आपको केवल दो ही बताया है, यक्स और वाई के रूप में समीकरण के रूप में आपको आव्यूह ए निकालना, केवल यक्स और वाई के रूप में बताया है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन नंबर फोर से क्वेश्चन नंबर सिक्स तक है उसमें यक्स वाई जेड तीन है, तो सबसे पहले उसको बेसिक बताऊंगा, उसके बाद उसको सॉल्व करूंगा। तो बच्चों बस इस सेशन को हम क्वेश्चन नंबर थ्री तक रखेंगे, आने वाले नेक्स्ट वीडियो हम क्वेश्चन नंबर फोर से स्टार्ट करेंगे। Thanks for watching this video, have a great day.